हेलो स्टुडेंट आज हम लोग क्लास टेंथ का मैथ प्रियर ओफ लिनेर इक्वेशन एंड टू वैरियेबल चैप्टर थ्री का आज हम लोग इंपॉर्टेंट कोश्चन देखेंगे तो आज हम लोग इस वीडियो में एक्सरसाइज 3.1 3.2 देखेंगे और 3.3 देखेंगे और नेक्स्ट वीडियो में फिर 3.4 और 3.5 कंप्लीट कर लेंगे तो चलिए देखते हैं कि बोड एक्जाम की विई से हम लोग कौन-कौन से क्या है क्कोशन नवर एक्सराइज 3.1 का इंपॉर्टेंट क्वेशन कोश्चन नमबर वन ये आपके बूक से में भी क्वेशन नमर वन ही होगा अफताफ tells his daughter seven years ago I was seven times as old as you were then also three years from now I shall be three times as old as will be represent this situation algebraically and graphically देखे क्या कह रहा है अफताफ पहले वो अपनी बेटी का seven times था कह रहा है कितने times अपनी बेटी क्या कह रहा है साथ साल पहले में तुम्हारी एज का साथ गुना था मतलब seven times था फे क्या कर रहा है अब से तीन साल बाद ठीक है also three years from now मतलब आज से तीन साल बाद या अब से तीन साल बाद ना क्या कह रहा है अपनी बेटी को वो I shall be three times as old as you will be मतलब क्यों अपनी वीडियो कह रहा है कि मैं तुमसे आज से तीन साल बाद मैं तुमसे three times हो जाएगे यह कह रहा है तो हम लोगो को क्या करना भूर के रहा है बस अब चली आगे देखते है the cost of 2 kg of apples and 1 kg of grapes on a day was found to be rupees कितना 160 after a month the cost of 4 kg apples and 2 kg of grapes is 300 rupees represent the situation algebraically and geometrically देखे फिर से वही चीज़ है क्या कर रहा है 2 kg save का और 1 kg grapes का हम लोग कितना रुप्य पे कर रहा है कितना रुप्य है 160 रुप्य कितना है 160 रुप्य आफ्टर मंदर एक महना बाद में 4 kg apples और 2 kg grapes इनका इनका price कितना है 300 कितना है 300 तो हम लोगे इसको क्या करना है रिप्रेजेंट करना इस situation को ग्राफिकली और अलजेबरिकली आप चलिए आगे देखते हैं exercise 3.1 में सिर्फ दो ही question important थे 1 और 3 आप चलिए आ जाते exercise 3.2 में कौन से question important है चलिए देखते हैं कोशिन नमबर वन कोशिन नमर वन important है इसका वन वन का वन भी आ सकता है या वन का टू भी आ सकता है यह नहीं कि दोनों वन और टू साथ में वह ऐसा नहीं होगा हो सकता है वन का वन आ जाए वन का टू आ जाए चलिए देखेंगे from the pair of linear equation in the following problems and find their solution graphically इसको ग्राफिकली देखे solve करने करा है 10 students of class 10 took part in a mathematics Ques देखे class 10 के 10 बची क्या कर रहें mathematics Ques में हिस्सा ले रहे है इस दा number of girls is four more than the number of boys क्या कह रहे है बॉइज की संख्या से ना बॉइज जितना boys है उससे जो girls है वो कितना धी के girls कितना धी के चार अधी के मान लीजिए अगर boys three है boys कितना है three है boys three है girls कितना हो जाएंगे seven हो जाएंगे क्योंकि चार अधी कह रहे है न बॉइज अगर three है तो girls कितना हो जाएंगे seven हो जाएंगे कितना seven क्योंकि four अधी के कह रहा है फिर क्या कर रहा है find the number of boys and girls who took part in the quiz हम लोग को बताना है कि उस quiz में कितने number of boys बताना है और number of girls बताना है कि कितने लोग हिस्सा लेने उसमें चलिए अब one का ही two देखेंगे दोने में से कोई question आएगा मैं बता चुका हूँ आप से five pencils and seven pens together cost fifty देखें पांच पैंसील और साथ पहें का दोनों का एक साथ दाम कितना है 50 रुपर माने कि कोई कोई आदम ही वो क्या कर रहा पांच पैंसील ले रहा है और साथ पहें ले रहा है तो कितना और दे रहा है वो पचास रुपर दे रहा है वेर एल्स जबकि seven pencils and five pens together cost 46 लेकिन साथ पैंसील और पांच पैंसील का दोनों मिला के कितना कोश्ट हो रहा है 46 हो रहा है find the cost of one pencil and that of one pen तो हम लोग से पूछ रहा है कि एक पैंसील और एक पैंका कोश्ट कितना होगा अब चलिए आगे देखते हैं आगे हम लोग क्या करना है on comparing the ratios a1 by a2 b1 by b2 and c1 by c2 find out whether the following pair of linear equations are consistent और inconsistent देखिए यह सब equation है हम लोग को बताना है यह consistent है यह consistent नहीं है यह सब का आपको solution description लिंक में मिल जाएगा जितने भी question सबका link आपको दे दिया जाएगा ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो इस वीडियो में किवाल हम लोग question को ही देखेंगे answer हम लोग इसका solution बताने में बहुत समय लग जाएगा इसलिए मैं हो सके तो आपको सिर्फ question बताऊंगा और आपको इसका solution description नीचे दे दिया जाएगा ठीक है लिंक में दे दिया जाएगा तो आप उसको क्लिक कर क्या solution मिल जाएगा आप चलिए आगे देखते हैं कि इसमें सिर्फ दो ही question important थे exercise 3.2 में दो ही question important थे वन और ठीक है अब चलिए आगे देखते हैं आगे क्या कर हम लोगा exercise 3.3 में question number 1 यह तो बहुत important है आते ही आते हैं नहीं सब the following pair of linear equations by the substitution method देखिए मैंने आपको substitution method भी पता हैं भी बता है है question में जो बोला जावसे सही सको find करना पड़ेगा substitution method से बोलेगा सब्स्ट Свेंचन माद से solve करना रहे हैं कि DeSM है इसे में जाके देखिए आपको हर question का solution मिल जाएगा चैप्टर वाइज आपके लिए वीडियो बना दिया गया आप चाहके देखिए एक कोशन का आपको solution मिल जाएगा आप चलिए हम लोग आगे देखते हैं कि exercise 3.3 का ही question number 3 यह भी बहुत important है exercise 3.3 का question number में जितने भी question है ना one two three four five six यह सब के सब क्या बहुत important है यह question exam में आते ही है कोई ना कोई इसलिए आप इन सब को जरूर से जरूर एक बार solve करके देख लिए एक बार कम से कम exam में जाने से पहले दो तीन बार पढ़के देख लिजिए solve करके देख लिजिए ताकि आपको exam में कोई दिक्कत ना हो चलिए क्या कह रहा है हम लोग से देखते है कि form the pair of linear equation for the following problems and find their solution by substitution method लेकि हम लोग को substitution method से solve करने करें कि से substitution method से तो चलिए इसको solve कर देते है क्या है कि the difference between two numbers is 26 देखिए दो number का difference कितना है 26 है and number is three times the other देखे क्या कह रहा है जो एक number है वो दुसरे number के कि तीन गुना है मतलब three times है तो number हम लोग को find कर रहा है find them कह रहा है चलिए देखते है second the large number of the large number of two supplementary angles exceeds the smaller by 18 degree find them क्या कह रहा है हम लोगा दो supplementary एंगल है कि supplementary angles मतलब दो angle का सम कितना हुची यह वह है supplementary क्या कह रहा है जो बड़ा वाला एंगल है वह क्या छोटे वाले एंगल से कितना बड़ा है 18 दीगरी बड़ा है ज्यादा है बड़ा है कह सकते हैं मतलब उन्हें find करना है तो आपको सिर्फ समझने का कुसिस करना है न फिर क्या करना हम लोगों को 1750 find the cost of each bet and each ball देखें हम लोग से क्या कर एक किर्केट कोच है वह क्या करता है अपने टीम के लिए साथ बैट और छे बोल्स खरीदता है कितना में 3800 में खरीद लेता है 3800 में खरीदता है फिर बाद में वह क्या करते है वह थिरी बैट और फाइब बोल्स फिर ले ले लेती है कितना थि बैट और फैफ direkt और ले लेति है दितना उसको कितना देनापडता रूपीज कितना देने पड़ता है ववन थाँज Wonderful दिना पड़ते तॉ हम लोग को एक बैट और एक बोल का क्या बताना है कोश्ट बताना है कि अब चुलिंट आगे देखते है तेक्सी चार्ज इन एक टैक्सी है तो वह जो तरह चार्ज लेता है एक फिक्स चार्ज होता है और एक डिस्चेंस के साफ से चार्ज लेता है अदमी 10 किलोमेटर जाता है तो चार्ज हुश DES किलोमेटर गया hike इस लेए 10 किलोमेटर टिया चार्ज कितना पए में कियाए एट फूर जरनी अफ 15 km और एक फीमाल लेजी दूसरा वेक्ति माल लेजे पंदर किलोमेटर जाता है तो चासपाइड इस 155 तो कितना कितना रूपीज प करता है 155 रूपी किया करता है फिर क्या कर रहा है what are the fixed charge and the charge per kilometer तो हम लोगों को बताना है fixed charge और charge per kilometer कितना है how much does a person have to pay for traveling a distance of 25 kilometer और क्या बताना है कि अगर कोई व्यक्ति वो 25 kilometer जाए तो उसका क्या होगा charge उसके कितना pay करना पड़ेगा फिर कि हम लोगों का आप fraction becomes 9 by 11 if 2 is added to the both the numerator and the denominator if 3 is added to the both the numerator and the denominator denominator it becomes 5 by 6 find the fraction देखे हम लोग से क्या कर रहा है एक fraction है जिसमें हम लोग क्या करे to add कर देते है numerator में भी denominator में भी तो वो क्या हो जाता है 9 by 11 हो जाता है यदि 3 add कर देते है numerator और denominator में तो वो कितना हो जाता है 5 by 6 हो जाता है समझे में आगे आप लोग को आप चलिए आगे देखते हैं 5 years hence the age of Jacob will be 3 times that of his son 5 years ago Jacob's age was 7 times that of his son what are their present is तो समझे क्या होगा क्या कह रहा है 5 साल बाद Jacob कितना age का हो जाएगा अपने संसे 3 times उसके age की 3 times हो जाएगा अगर वो उसका बेटा क्या है कितने साल का है 3 साल का है तो वो कितना हो जाएगा तो सकते गुना थ्री सही हुना कर देजे नाइन यहर्सस का ऒजाएगा कॉन जेको ओएसी प्रकास we 5 इर्स बोल रहा है वह तो सोरी ठीक है 5 साल बाद बोल रहा ना 5 साल बाद क्या होगा वह अपने सब्सक्राइब अगर उसका बेटा 15 का है तो उसका जैकोब कितना का हो जाएगा 45 का हो जाएगा अब यहां पर क्या करा आगे देखते हैं फाइव यहर्स अगो पांस साल पहले जैकोब एज वह सेवन टाइमस क्या था मतलब कि अपने बेटे से कितने साल का था वह साथ गुना था ठीक है कितना था सैवन टाइमस था वह तो वह क्या करना को वाट आर देर प्रेजेंटेज तो हम लोग को बताना है उनका के कहले के से कि इस एक प्रेज माहितकी से थी मुआ अगर आप लोग जाहेंए तुम्हें बता सकता हूं इस में फूर्टन उसक्राषेंस इस वीडियोस में तो नहीं क्यों बताना था तो तो बहुत लंबा हो जाता है फ्र भी चलिए आपको मैं 70 मैं बता ही देता हूं कुछ कुछ जैसे exercise 3.4 का question number 1 आप पूरा देखे elimination method से बताना सकते हैं substitution method से बनाने बोलड़ा जिससे आप दोनों से बोलड़ा है तो आपको बनाना पड़ेगा एक्जाम में आपको जिससे बोले elimination method से बोले या substitution method से बोले आपको बनाना ही पड़ेगा अब यहाँ पे देखते question number 2 का सारे question है यहाँ पे देखे question number 2 के सब question है इसमें आपको exercise 3.4 में 1 और 2 के सारे question बना लेने ताकि आपको एक्साम में कोई दिकत ना हो इसको किसी मेथड से बोड़ा देखिए इलिमिनेशन मेथड से बोल रहा है तो आपको इलिमिनेशन मेथड से ही भराना पड़ेगा तब आपको नमबर मिलेगा देखिए इसका exercise 3.4 का question number 2 का one फिर सारे question इसमें ना अब टू थ्री फॉर एज वाले सबको ध्यान जाद देखिए एज वाला यह लैंडिंग लेब्रेरी वाला ठीक है फाइव यह अगो नूरी वस थ्राइस एज जोल्ड एज सोनू पास साल पहले नूरी का एज क्या था सोनू के से थ्राइस था मतलब थ्री टाइम साना 10 years later 10 साल बाद नूरी will be twice as old as सोनू 10 साल बाद क्या होगा नूरी सोनू के से त्वाइस हो जाएगी त्वाइस होगा उसका एज नूरी का एज किस से सोनू का एज से how old are नूरी एज सोने तो हम लोग को बताना है वो लोग का एक कितने साल के है न यह बताना है और वैसी इसी परकार से 3 question number 3 और question number हम लोग का 5 यह भी हम लोग का important 4 भी important होगा नहीं लिखा हुआ है लेकिन आप उसको जरू से जरूर पढ़ लिजे यह भी देखें है इसमें kya landing library has a fixed charge for the first three days and additional charge for each day thereafter देखें क्या कहा रहा है एक लाइबरेरी है जिसमें क्या करता है fix charge होता है और additional charge होता है तीन दिन का तब fix charge होता है जो है तो है क्या कह रहा है आप fix charge for the three days देखिए three days के लिए तो fix charge है उसके बाद में जितना दिन के लिए आप रखेंगे book उसका क्या रोगा additional charge होगा अब यहां पर देखते हैं, for each days, सरीथा पेड 27 रुपीज for a book, kept for 7 days, जो सरीथा है, वो क्या कि उसने 7 दिन के लिए बुक ले जाती है, और कितना रुपीज पे करती है, 27, while सुजी पेड 21 रुपीज for the book, she kept for 5 days, अब वो क्या, असुजी जो है, वो 5 दिन के लिए बुक ले ज find the fixed charge and the charge of each extra day, देखिए, हम लोगों क्या find करना है, fix charge find करना है, और each extra day, मतलब कि प्रती दिन उसका कितना रुपे लगा, यह हम लोगों को बताना है, इसी परकार से आप देख सकते हैं, इसमें exercise 3.5 में भी बहुत सारे question है, question number, देखिए, इसमें भी सिर्फ दो ही question important थे, question number exercise 3.4 में दो ही question important थे, one का, question number one का सारा पढ़ लिजे और two का सारा पढ़ लिजे question, उसी प्रकार से अब लोग देखेंगे, 3.5 में, question number five, sorry, question number four, यह बहुत important है, इसमें हम लोगों को algebraic method से solve करना है, याद रखेगा, जिससे बोलेगा, उससी से solve करना है, exam में, ताकि आपके marks ना कटे, तो इसमें, इसके सारे question आप solve कर लिजे, one है, two है, four है, ताको क्या कोई दिकत नहीं होगा, समझ में आ गया, ताकि आपको exam में कोई भी दिकत ना हो, जैसे की car वाला है, सायल, place A and B are 100 km apart on a highway, देखे एक highway है, जहां पर A और B क्या है, 100 km की दूरी में, one car start from A and the, and another B at the same time, दोनों कार क्या है, एक point पे A है, और एक point पे B है, एक point A है और एक point B, हाहां से car क्या होता है, same time में start होता है, if the car travel in the same direction, अगर car क्या है, दोनों same direction में, at the different speed, पर क्या है, speed क्या है दोनों का, different है, they meet in 5 hours, तो वो कितने घंटे बाद मिलते हैं, पांच घंटे बाद मिलते हैं, if they travel towards each other, मतलब कि एक कार इधर आ रहा है, एक कार इधर जा रहा है, एक कार इधर आ रहा है, इच अधर बोड़ा रहा है, इधर और एक इधर, they meet in 1 hour, तो वो कितने घंटे बाद मिलते हैं, एक घंटे बाद मिल जाते हैं, तो what are the speed of the two cars, तो दोनों car के हम लोग क्या बताना है, speed बताना है, अब इसका question 2 भी देख लेजिए, 4 का, 2 भी देख लेजिए, 4 का, 2 भी क्या कहा रहा है, एक वर इसमें भी बता जाता है, fraction वाल है, fraction becomes 1 by 3, when 1 is subtracted from the numerator, देखे क्या कहा रहा है, कोई fraction है, वो 1 by 3 हो जाता है, जब उसमें, उसके numerator में हम लोग क्या करते हैं, 1 minus करते हैं, समझें, कोई fraction है, उसमें जब हम लोग 1 minus करते हैं, तो fraction क्या हो जाता है, 1 by 3 हो जाता है, फिर क्या कर, it becomes 1 by 4, when 8 is added to its denominator, find the fraction, और जब हम लोग 8 add करते हैं, denominator में, तो वो क्या हो जाता है, 1 by 4 हो जाता है, तो हम लोग को क्या करना है, फ्रैक्षें हम लोग को find करना है, फ्रैक्षिन हम लोग को find करके बता रहना है, क्योंकि हापर लिख्आ है find the fraction, हम लोग यहाँ पर देखेंगे exercise 3.6 पे, इसी वीडियो में ने, इसी वीडियो में मैंने सारे exercise बता दिए मैंने शुरू में बोला था कि हम लोग कुछ 3.5 और 3.6 को next वीडियो में देखेंगे लेकिन इसी वीडियो में हम लोग क्या करें देख ले दे चलिए यहां पर हमको question number जो 1 है exercise 3.6 का question number 1 जितना भी है जितना भी है आप इसको क्या कर बना लीजिए इसमें भी दो question important है one और question number two जितने भी आपको एक question मैंने बता है इसको आप पड़ के जी एक्जाम में बहुत क्या important है यह क्या है एक्जाम में बहुत important है एक यह क्या वाला है यह हम लोग का swimming वाला है इससे भी आता है question रितु रितु कैन रो डाउंस्ट्रीम 20 किलोमेटर इन टू आर्स देखे जब वो पानी की दिशा में जा रही है जब रितु जी है वो पानी की दिशा पानी आप इधर बहारा तो इधर ही जा रही है तो दो गहंटे में 20 किलोमेटर जाती है दो गहंटे में कितना किलोमेट उसकी स्पीड को बताना है तो यह तो क्या है इम्पोर्टेंट है आपसे पूच सकता है ऐसा इसके जगह में अगर यह नहीं आँ तो इसके हो इसमें आप तो इस question में आपको यह वाला question इसमें आपको हो सकता है बोट वाला भी कोशन बहुत होता है इसमें बोट वाला भी question दे तो आप इस टैप को रुकाव है पानी में आपको बताना है और पानी का पाणी का हो रहा है वह चीज हम को बताना है याद रखेगा सांत पानी में ब scient话 हमें उसकी स्पीड और यह जो फटाना ना उसके बताना इंग है तो इस question को प्यां एक बोट बोट कर दे एक स्पीड में leading कि इतना किलो कि याता है इतना घंट में फेल उपर आने में वापिस आने में उसको इतना किलोमेटर आता है तो बोट की स्पीड बताएं तो कंफ्यूज्ज मत होरा तो जैंस नहीं कोश्चन है बस थोड़ा सा चेंज कर सकता है ज्याद़ चेंज नहीं करेगा सो श्टूर्ट वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थाइंक यू